सब बढ़िया जी आज हम जानेगे कि फैक्टरी में स्मार्टफॉन कैसे बनता है वैसे स्मार्टफॉन बनने की प्रिकरिया काफी जटिल होती है लेकिन आज हम आपके रिए इस जटिलताओं से भरे प्रोसेस को आसान भासा में समझाने की कोशिस करेंगे ताकि आप भी जान सकें कि जिस स्मार्टफॉन को अभी आपने अपने हाथेली में पकड़ रखा है उसको फैक्टरियों में कैसे बनाया जाता है और वीडियो के अंथ में स्मार्टफॉन से जुड़ी एक ऐसे फैक्ट के बारे में जानेंगे जिसे सुनकर आपको सायद यकि करके अलग कर दिया जाता है जिसके बाद ड्रेल मसीन की मदद से फ्रेम में छेद किया जाते हैं ताकि छेदों में छोटे-छोटे स्क्रू को लगाया जा सके अब अलुमूनियम से बने मोवाइल के सारे केस फ्रेम्स को और जादा टिकाओ बनाने के लिए अलग-अलग प्रकार के योगिक में डुबो कर इने निकाला जाता है फ्रेंग के बाद अब बारी आती है फौन के डिस्प्ले को बनाने की इस फैक्टरी में कई सारे ओटो टेक्नोलोजी से लेस मसीने होती हैं जो की खुद बखुद एक जटके में ही फौन के एक डिस्प्ले सिस्टम को बना देती है अब कुछ वर्कर से सारे बनाये गए डिस्प्ले की परफॉमेंस को अलग-अलग तरह से चेक करते हैं उसके बाद फॉन के सर्कीट बोर्ड को बनाया जाता है सबसे पहले सर्कीट में कैमरा और भी कई सारे छूटी-छूटी प्रोसेसर को इनमें लगाया जाता है सर्कीट में मोबाइल के सारे में चीज़ों को लगाने के बाद सर्कीट में दमदार M&H की बैटरी को भी सोल्डिंग मसीन की मदद से जोड़ा जाता है अब बैटरी के दूसरे छोर से निकले वायर को चार्जिंग के में सर्कीट में जोड दियते हैं साथ ही इन में स्पीकर्स को भी सेट की आयाता है सभी पार्ट्स को लगा दिये जाने के बाद उसके केस को भी बंद करके स्क्रू से अच्छी तरह फिट कर दिया जाता है और उसके बाद मोबाइल के कवर को बंद करके पूरी तरह सील कर दिया जाता है और अब आखिर में डिस्प्ले परफोर्मेंस की जाच की यादी है जाच हो जाने के बाद एक वर्कर मोवाइल के हर कमपोनेंट को चला कर चेक करता है कि वो ठीक तरह से काम कर रहा है या नहीं और सबसे अंतिम में सभी फोन्स की चार्जिंग टेस्टर की यादी है सभी फोन को कई घंटों तक चार्ज किया जाता है और सभी जाच सही पाई जाने पर स्मार्ट फोन को डबो में पैक कर दिया जाता है आप किस कमपनी के स्मार्ट फोन का यूज करते हैं हमें कमेंट में जरूर बताएगा और आपको यकीन नहीं होगा कि पूरे दुनिया के पॉपुलेशन से भी जादा मोवाईल फोन्स फैक्टरी में बन चुके हैं भाईयों हमें ये जनकारी घटा करने में बहुत मैनत लगता है तो इस मैनत के लिए इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें अब आपके स्क्रिन पर दो वीडियो और दिख रहे होगी दोनों वीडियो कावी अच्छी है आप इस पर क्लेक करके देख सकते हैं